कि अजोध्या बागवान राम की नगरी धर्म की नगरी जो हम सब के पूझे नगरी है वो वहाँ पर आज बच्छीयों के साथ बैविचार किया गया है और वो बिटिया गरीब परिवार की बेटी जो राम जन भूमे में काम करती थी वहाँ पर बैचारी साफ सफाई करके आप सोच सकते हैं बड़ी-बड़ी बात करने वाली भारती यंता पार्टी की सरकार और धर्म पे पूरी तरीके से अपनी राजनीती करने वाली भारती यंता पार्टी की सरकार और जो ज़्याय के अंदर जो भ्रस्टाचार हुआ तो हुआ मंदिर में पानी चुआ राम प प्रेंगा जी हमारे नेतर खड़गे जी सब लोग उनके साथ खड़े हैं उनके निर्दिस पर मैं जा रहा हूं निस्चे तोर से उस बिटिया को न्याय दिलाने के लिए उस परिवार को मजबूती परदान करने के लिए पूरी कॉंग्रिस का एक एक कारेकरता हमारी महला बह हम मिलके लड़ेंगे पाच सीटों का हमने प्रस्ताव दिया है जो बाचवा गडबंधन की सीटे जो 22 में जीते थी ये लोग हमने अपना प्रस्ताव दिया है केंदरी निदित को केंदरी निदित उत्य करेगा और मिलके लड़ेंगे और दस की दस भारती अंदा पार्टी को जमीन दोज करेंगे हराएंगे तो भारतिया नहीं है और साथ में ये भी कहा है कि वो आतंगवादियों के समगता कि अकर वाड मिलता है तो नंबर वन आतंगवादी का वाड तो इस तरह की बाशा को असके से लिखते हैं तकी ये पूरी तरीके से RSS की मानसिकता है संग की म राहूल गांदी से तने घबडा गए हैं डर गए हैं कि राहूल गांदी जी के बारे में अनाप सनाब इनको बुलवाया जा रहा है जिसकी दादी इस देश के लिए शहीद हो गई जिसके पिता इस देश के लिए शहीद हो गए उसको बताना पड़ेगा उसको सफाई देन राहुल गांदी जी, हम सब के नेता हैं, हम सब के मार दरसक हैं, निश्चित तोर से देश के एक एक लोगों का विश्वास, मोची का, नाई का, धोबी का, आम आदमी जो गरीब आत्मी है, जो इस सरकार में सताया हुआ आत्मी है, जिसको फर्जी इन काउंटर कर रहे हैं, ज जिन बच्चियों के साथ रेप कर रहे हैं उनका परिवार सबकी वैपारी समाथ सबका समर्थन राहूल गांदी के साथ है राहूल गांदी इस देश के लिए हम सब के लिए सौबागी है कि वो हमारे नेता हैं और इस देश के लिए उनिश्चे तोर से एक महापूरुशिक सं देखिए मैं तनहीं कहना चाहूंगा मुखमंत्री का पद्ध बहुत ही महत्पून पद्ध होता है किसी प्रदेश के लिए मुखमंत्री बहुत ही महत्पून पद्ध है प्यजरी वाली को जनता की सिवा करना चाहिए उनको जनता कर जिस परकार से समर्थन मिला प्यार मिला उ को समर्थन करना साथ देना चाहिए और उनको सिवा करना चाहिए बाकी iology इस्तिफादेना और फिरोजावाद में था तेलिक समाज का कारिकरम रहमारे सांसादरा के सराठोर जी ने रखा था वहाँ पर भी ये बात उठी है ये घर घर की बात आ गई है अब जातीगर्ट जम्गर्णा इनको कराना ही पड़ेगा और ये इनकी मजबूरी हो गई है और संग के लोग भी करने वाले लोग हैं आप देख सकते हैं कि पूरे जो आज इस्टी चल रही है समाज के अंदर वो समाज आज बहुत ही परिशान है महंगाई बेरोजगारी भ्रस्टाचार सबसे परिशान है उस पर कोई भी बैपारी समाज से लेकर सब लोग परिशान है उसको रियायत नह चाहती है और यह एक वन निशन वन एलेक्षन अभी आप देखें चार स्टीट का चुना एक साथ नहीं करा पाएं अभी आप देखतें हरियाना जम्मू कस्मीर हो रहा है महारा स्टीज गड़ का महौल बना लेंगे जहरकंड का तब वहां कराएंगे सारे बाई लेक्सन ए जनता समझ चुकी है जनता भारती इंता पार्टी को अब काफी लंबे समय तक आराम करने के दिसा में दिखाई दे रही है जनता इनको आराम कराईगी